Hello friends, Indian economy and Indian financial system के इस लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हम मॉड्यूल ए का chapter eight that is foreign trade policy, foreign investment and economic development, इस चैप्टर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिससे क्वेश्चंस पूछे गए थे प्रीवियस एग्जाम में मई 2023 में, राइट, तो उनको हम डिस्कस करने वाले हैं। That is FDI versus FII, foreign direct investment versus foreign institutional investment. इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है, तो please do watch it till the end. तो ट्वेंटी एथ अगस्त से सेकेंड सितंबर के बीच में जो सेशंस होने वाले हैं उनका पूरा टाइम टेबल आपको यहाँ पे दे दिया गया है। These are part of the free online classes जो हम करा रहे हैं on YouTube. Yes, free online classes of PPB, AFM and IE, IFS. यहाँ पे आपको टाइम टेबल भी दे दिया गया है कि किस तरीके से कौन से चैप्टर के कौन से टॉपिक्स को कराया जाएगा। मंडे एंड थर्सडे को मेघा मैम की पीपीबी की क्लास, ट्यूसडे एंड फ्राइडे को निशांत सर के एएफएम के क्लासेस होते हैं एंड मेरे आईआईएफएस के वेंसडे एंड सैटरडे को, राइट। तो सेवन पीएम को आपके क्लासेस अवेलेबल हैं and let us start discussing. तो एफडीआई और एफआईआई के बीच के डिफरेंस को हमें समझना है। तो ये दोनों रिलेटेड हैं to foreign investments. Let's say India में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कोई फॉरेनर इन्वेस्ट करे, तो वो कैसे कैसे कर सकता है, उसके दो तरीके हो सकते हैं, एक तो एफडीआई, एक तो एफआईआई। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? Let's imagine कि जेठालाल जी को आ, एक फैक्ट्री एस्टेब्लिश करनी है। अब इस फैक्ट्री में वो हेल्प चाहते हैं टॉम क्रूज की। टॉम क्रूज कैसे हेल्प कर सकते हैं? पहले तो वो ये कर सकते हैं कि इस फैक्ट्री में जेठालाल को उन्होंने मशीन खरीद के दे दी, राइट। तो अगर मशीन खरीद के दे दी टॉम क्रूज ने, वो होगा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी कि ये लॉन्ग मशीन खरीद के दे दी और फिर टॉम क्रूज क्या चाहेंगे कि इससे जो प्रॉफिट हो रहा है उसका थोड़ा पार्ट इन्हें दिया जाए, है ना। तो ये डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो होता है वो लॉन्ग टर्म के लिए किया जाता है और प्रॉफिट्स जो है लॉन्ग टर्म के अंदर प्रॉफिट्स मिले, ये चीज़ एक्सपेक्ट करके की जाती है। टॉम क्रूज जेठालाल को ऐसे भी हेल्प कर सकते हैं, लेट्स से फैक्ट्री जो भी कंपनी इन्होंने एस्टैब्लिश की है उसके शेयर्स वो इश्यू कर रहे हैं, उसको भी खरीद सकते हैं टॉम क्रूज, है ना। और टॉम क्रूज ने कोई वादा तो किया नहीं है कि हमेशा हमेशा साथ देंगे जेठालाल का, तो वो शेयर से मनी कभी भी जो है खींच सकते हैं। तो ये शॉर्ट टर्म के लिए टॉम क्रूज करते हैं, ठीक है। दो तरीके, एक तो लॉन्ग टर्म, एक तो शॉर्ट टर्म। तो जो भी शॉर्ट टर्म के लिए किया जाता है that is foreign institutional investment, long term के लिए फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। ओके, इसके और भी जो डिफरेंसेस है, पहलू है, वो समझ लेते हैं। एग्जाम्पल हो गया इन्वेस्टमेंट इन मशीन, मशीन में इन्वेस्ट किया, डायरेक्ट एग्जाम्पल हमने यहाँ पे देख लिया। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से किया जाता है और ये जो एफडीआई है वो डायरेक्टली हमारे ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या है, ये हमारा नेशनल इनकम में कंट्रीब्यूट करता है। इवन ये भी कंट्रीब्यूट करता है, लेकिन ये काफ़ी वोलेटाइल होता है। क्या होता है वो अभी डिस्कस करेंगे। स्टेबल है ये, क्योंकि अगर हमने मशीन में जो है ये कर दिया, इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो हमें पता है कि कुछ साल के लिए तो हमने इन्वेस्टमेंट कर दिया। हम ये तो नहीं कहेंगे कि भाई मेरी मशीन वापस करो मुझे चाहिए और फिर उसे ले जा रहे हैं उठा के उखाड़ के, तो वो तो नहीं करेंगे हम ना। कुछ साल के लिए स्टेबल तरीके से हमने इन्वेस्ट कर दिया, और ये किसी कंट्री के मैक्रो इकोनॉमिक प्रोफाइल पे डिपेंड करेगा, ठीक है। इस कंपनी के परफॉर्मेंस पे तो डिपेंड करेगा ही कि टॉम क्रूज इन्वेस्ट करेंगे कि नहीं, और ये कंट्री के मैक्रो इकोनॉमिक प्रोफाइल पर भी डिपेंड करेगा कि वो कंट्री किस तरीके से इकोनॉमिकली और ग्लोबली जो है है, इंडिया का किस तरीके का ट्रैक रिकॉर्ड है with respect to various economic activities globally, तो उस पर डिपेंड करेगा। क्योंकि ये लॉन्ग टर्म के लिए कर रहे हैं, तो अगर लेट से कंट्री में बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है तो क्या होगा, लॉस ही होगा, राइट। वो है। रूट्स इसके अलग अलग हो सकते हैं, टाइप्स इसके, green field, brown field and joint venture. Green field यानी कि कोई फॉरेनर, टॉम क्रूज कहते हैं कि मैं अपनी कंपनी खड़ी करूंगा एकदम स्क्रैच से, राइट, तो that is called green field. Scratch से कोई चीज़ होती है ग्रीन फील्ड। यहाँ पे ब्राउन फील्ड होता है कि कोई कंपनी ऑलरेडी है, जेठालाल की कंपनी है, उसे मैं खरीद लेता हूँ और मैं जो है वहाँ पर अपनी पूरी जो थॉट प्रोसेस है उसके हिसाब से चलाऊंगा उसे, तो दैट इज़ ब्राउन फील्ड, यानी कि एग्जिस्टिंग चीज़ को खरीद लेना। जॉइंट वेंचर होता है जेठालाल की कंपनी, मेरी कंपनी, दोनों मिलके काम करेंगे और हम बनाएंगे हीरो होंडा, ठीक है। This is a typical example of a joint venture. दोनों मिलके एक दूसरे के साथ शेयरिंग, कई सारे जो मनी हो गया और कई सारे रिक्वायरमेंट्स होते हैं कंपनीज के, उन सभी को शेयर करें, इंफ्रास्ट्रक्चर शेयर करें, that is called joint venture. ऐसे ही फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट अब आपको बहुत ही आराम से समझ में आएगा। ये शॉर्ट टर्म शेयर्स होते हैं, हेज फंड्स भी हो सकते हैं। हेज फंड्स यानी कि अरे इंडिया में फॉरेन यूएस में मुझे फ़ायदा नहीं हो रहा है तो इंडिया के किसी शेयर में इन्वेस्ट करता हूँ मैं, और उस के प्रॉफिट से मैं इंडिया का सॉरी यूएस का जो लॉस है उसे कवर अप करूँगा, तो that is called hedge fund. ये सारे शॉर्ट टर्म के लिए मोस्टली इन्वेस्ट किए जाते हैं सिक्योरिटीज़, राइट। इसके साथ साथ ये मोस्टली जीडीपी में कंट्रीब्यूट ज़्यादा नहीं करता, इवन दो ये पैसे इंडिया में आ रहे हैं, बट इस पर प्रॉफिट फिर देना, ये सारी चीज़ें करनी होंगी और वो भी शॉर्ट टर्म के लिए करना होगा, तो बहुत ज़्यादा नेशनल इनकम में फ़र्क नहीं पड़ता इससे। कई बार ये खींच भी लिए जाते हैं, इंडिया में कुछ पॉलिटिकल इश्यू हो गया तो सब अपने पैसे ही, टॉम क्रूज क्या कोई भी अपने पैसे इंडिया से खींचने लगेगा, तो वो काफ़ी वॉलेटाइल है, स्टेबिलिटी नहीं है यहाँ पे। जब चाहे तब पैसे खींच सकते हैं, शेयर्स बेच दिए किसी और को और फिर भाग गए, राइट। ऐसे मशीन के साथ तो नहीं किया जा सकता कि अरे उखाड़ के दो मुझे, नहीं हो सकता ना। तो ये स्टेबल है, ये स्टेबल नहीं है। This depends on hedging needs and capital liberalisation of the country.
हेजिंग नीड्स पे डिपेंड करता है कि हमें प्रॉफिट कहाँ कहाँ से दिख रहा है, ये कंट्री के शेयर्स अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, वहाँ पे जाके हमने इन्वेस्ट कर दिया। और उस कंट्री के कैपिटल लिबरलाइजेशन पर भी डिपेंड करता है कि कितना पैसा इन्वेस्ट करने वो कंट्री दे रही है, that is called liberal country. ठीक है, ज़्यादा दे रही है तो ज़्यादा कर पाएंगे, नहीं तो कम। इसे हॉट मनी भी कहा जाता है। हॉट क्यों? क्योंकि ये वोलेटाइल है, बहुत ही जल्दी खींच लिया जा सकता है, शेयर्स बेचे भागे। ठीक है, तो हॉट मनी इसीलिए इसे कहा जाता है। ये मनी जो है वो ज़्यादा दिन तक रहने वाली नहीं है, हॉट मनी है। अब इसके टाइप्स हम देख लेते हैं। ग्रीन फील्ड एग्जाम्पल है, मैकडोनल्ड्स इंडिया में आकर आलू मैक टिक्की बर्गर ये लेकर आ रहे हैं, तो वो क्या है, यूएस में तो नहीं बिकता होगा, राइट। इवन जो बीफ वगैरह के जो प्रोडक्ट्स है वो इंडिया में नहीं बेचेंगे वो, तो ये स्क्रैच से ये टिक्की वाला बर्गर जो है वो लेकर आए थे। तो इस तरीके के जो चीज़ें हैं वो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स हम कह सकते हैं। Brown field is Daiichi Sankyo Ranbaxy एक फार्मास्यूटिकल कंपनी थी, उसे डाइची सांक्यो ने खरीद लिया कम्प्लीटली। तो रैनबैक्सी का पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इसका हो गया और अब ये चला रही है उसे। ब्राउन फील्ड एग्जिस्टिंग को खरीद लिया। हीरो होंडा, ये जो जॉइंट इनका वेंचर था, ये एक दूसरे के साथ सारी चीज़ें शेयर कर रहे थे, ठीक है, पैसे, मनी एंड एवरीथिंग, तो ये शेयर कर रहे थे एक दूसरे का इंफ्रास्ट्रक्चर भी, कस्टमर्स और मार्केट बेस भी शेयर कर रहे थे, राइट। तो वो जॉइंट वेंचर था, ऑब्वियसली अभी अलग हो चुके हैं, but that is an example. अब इंडिया में एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने से रिलेटेड कुछ सेक्टर्स जो है प्रोहिबिटेड है, इसमें आप इस तरीके से पैसे नहीं लगा सकते लॉन्ग टर्म के लिए। फॉर एग्जांपल कोई जो है हमारे कंट्रीज है, कुछ कंट्रीज जिनसे हमें हमारी बहुत ज़्यादा बनती नहीं है, चाइना, पाकिस्तान, वहाँ से बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ रही है, मतलब कुछ तो गड़बड़ है, तो कुछ सेक्टर्स प्रोहिबिटेड है। लॉटरी बिजनेस, गैम्बलिंग, बेटिंग हो गया, चिट फंड्स हो गए, रियल एस्टेट बिजनेस हो गया, फार्म हाउस कंस्ट्रक्शन, सिगार्स के मैन्युफैक्चर में, और even atomic energy, railway operations completely open नहीं है। ठीक है, प्राइवेट सेक्टर्स के लिए तो थोड़ा बहुत है, बट then ये जो है एफडीआई के लिए ओपन नहीं है, तो that is the thing. अब हम इन क्वेश्चंस को आंसर करते हैं। कॉन्सेप्ट I hope आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, एफडीआई एंड एफआईआई के बीच का difference. Which among the following is correct with respect to foreign direct investment and foreign institutional investment? FDI goes into hedge funds, जी नहीं, एफआईआई हेज फंड्स में जाता है। FDI goes into short term equities, नहीं, एफआईआई जो है शॉर्ट टर्म में जाता है। Foreign institutional investment goes directly into production of goods and services, तो ये भी करेक्ट नहीं है। गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन यानी कि मशीन्स वगैरह में इन्वेस्ट करना, वो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से होता है। FDI goes into long term perspective, exactly long term के लिए एफडीआई किया जाता है। So D is the right answer, isn't it? Second question देखते हैं। Foreign direct investment is an investment made in a country by a foreign investor. किस लिए फॉरेन इन्वेस्टर इस तरीके का इन्वेस्टमेंट कर रहा है?
Short term capital in stocks and hedge funds के लिए FDI and short term, so this is not correct one, जहां पर भी हम एलिमिनेट कर सकते हैं। Control the ownership of an entity, तो ओनरशिप मिलती है, यस, आप, uh, एफडीआई, uh, में इन्वेस्ट करने के साथ ओनरशिप किसी कंपनी का थोड़ा पार्ट आप ले सकते हो। मशीन इंस्टॉल करवाया तो मशीन की ओनरशिप तो है ही, तो यानी कंपनी का थोड़ा सा पार्ट का ओनरशिप है, तो दिस इज करेक्ट एफडीआई के through. Invest in machinery of an Indian company, absolutely 2 and 3 तो सही है। सो आंसर क्या होना चाहिए? D, isn't it? Third question, an investment in which Daiichi Sankyo of Japan acquires Ranbaxy is an example of which among the following? Try करिए आप आंसर करने को। Green foreign direct investment, greenfield FDI, brownfield FDI या फिर जॉइंट वेंचर एफडीआई, इनमें से कौन सा सही है? राइट, तो वी नो कि, अ, जो एग्जिस्टिंग डाइची सांक्यो क्या है, एक एग्जिस्टिंग कंपनी में इन्वेस्ट कर रही है और उसे पूरी तरीके से एक्वायर कर रही है, खरीद रही है, तो that is a brownfield FDI, isn't it? Existing में जब होता है तो that is called brownfield. C will be the right answer. Last question, ये आपके लिए होमवर्क है, इसका आंसर जरूर आप लोग लिखिएगा in the comment section. FDI is prohibited in which of the sectors? कौन से सेक्टर में एफडीआई प्रोहिबिटेड है? डिफेंस, इरिगेशन, हेल्थ या lottery business. Please do answer this question and if you have any queries आप हमें कॉल कर सकते हो 8146207241 पर और अपनी क्वेरीज को क्लैरिफाई कर सकते हो। hello@edutap.co.in पर भी आप अपने क्वेरीज को मेल कर सकते हो, फीडबैक भी दे सकते हो इन सेशन से related. You can give the feedback in the comment section also. I hope you enjoyed the session. Thank you, all the best.